हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से Astroguru चैनल पर। मैं आप सभी के लिए आज लेकर आया हूं एक और टैरो सेशन और आज मैं जो विषय आपके लिए लाया हूं ये है आपका मार्च का महीना कैसा रहने वाला है, March twenty twenty four आपके लिए क्या लेकर के आ रहा है और इस पर टैरो की क्या गाइडेंस है। आज की जो रीडिंग है इसके लिए तीन पाइल्स को बनाया गया है जिनके सिंबॉलिक्स आपकी स्क्रीन पर अब एक साथ दिखाए जा रहे हैं। गुलाल pile number one, gujiya pile number two और पिचकारी पाइल नंबर थ्री। होली का महीना है इसलिए होली से जुड़े सिंबल्स को लिया गया है। तीनों में से जो आपको अच्छा लगे, एक फील दे या अपनी ओर सबसे पहले आकर्षित करे, उसे अपनी पाइल मान लीजिए और उसी के अकॉर्डिंग आज की रीडिंग को देखिए, ये आपके साथ रेजोनेट करेगी। हर बार की तरह इस बार भी टाइम स्टैम्प्स को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों जगह पोस्ट कर दिया गया है ताकि आपको सुविधा हो जाए। अपनी पाइल की रीडिंग पर डायरेक्टली पहुंचने के लिए TIME STAMP के ऊपर क्लिक कर दीजिए, वीडियो आगे चला जाएगा और आप डायरेक्ट अपनी पाइल की रीडिंग पर पहुंच जाएंगे। मुझसे जो लोग आज पहली बार जुड़े हैं उन सभी का मैं Astroguru चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन भी प्रेस करिए, क्योंकि जब आप बेल आइकन प्रेस करते हैं तो नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आने शुरू हो जाते हैं। और मेरे रेगुलर व्यूअर्स और सब्सक्राइबर्स, आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए बहुत बहुत आभार। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूं कि मैं एक प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर, एक प्रोफेशनल टैरो रीडर भी हूं। तो आपकी स्क्रीन पर यह नंबर जो आ रहा है इसके ऊपर आप संपर्क कर सकते हैं अगर आपको अपने लिए एक पर्सनल टैरो रीडिंग सेशन चाहिए। ये WhatsAp नंबर है तो इस पर आपको कॉल नहीं करना है, इस पर मैसेज करिए। मैसेज के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन मेरी टीम मेंबर आपको प्रोवाइड करेगी और आपकी हेल्प करेगी मेरे साथ आपके सेशन को बुक करने में। तो चलिए आज की रीडिंग को शुरू करते हैं और आपकी पाइल में मिलते हैं। हेलो पाइल नंबर वन, आप सबका स्वागत आपकी रीडिंग में। आपने गुलाल को चुना था, मेरे बगल में गुलाल की फोटो लगा दी गई है। रंग और गुलाल होली के विशेष अवयव माने जाते हैं, इनके बिना होली का पर्व अधूरा होता है। आज की रीडिंग शुरू करते हैं। पाइल नंबर वन आपके लिए आपका मार्च का महीना कैसा रहेगा। कार्ड नंबर वन आपके लिए है स्ट्रेंथ। सेकंड पोजीशन पर आपके लिए जो कार्ड है यह है डेथ। जो लोग पहली बार टैरो रीडिंग देख रहे हैं उनको बता दूं कि डेथ कार्ड की मीनिंग होती है the Lord of death, मृत्यु के देवता या मृत्यु दूत। इसका मतलब सचमुच की मृत्यु नहीं होती, ठीक है। थर्ड नंबर पर है the hanged man. Fourth position पर आपके लिए है क्वीन ऑफ सोर्ड्स और अंतिम कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है पेज ऑफ वॉन्ड्स। मार्च का महीना आपका कैसा रहेगा? तो आंसर आता है मिला जुला रहेगा। कई सारी चीज़ें आपके जीवन में रहेंगी। जैसे पिछले कुछ समय से आपने देखा होगा कि किसी एक विषय पर आप एक सिचुएशन में, किसी एक विषय पर किसी सिचुएशन में आप अपने जीवन में थोड़ा परेशान हैं। परेशानी इस बात की है कि आप सिचुएशन को या उस परिस्थिति को मैनेज करने की कोशिश कर रहे थे या कर रहे हैं और अभी भी स्ट्रगल आपका चल रहा है। तो मार्च का महीना कहता है कि पहले ही हफ्ते में आपको उस समस्या, उस स्ट्रगल, उस चुनौती से छुटकारा मिल जाए, इसकी पूरी पूरी संभावना है। लेकिन ये छुटकारा मिलना भी आपको बहुत ज़्यादा खुश नहीं करेगा। ये छुटकारा मिलना भी आपको एक ऐसी सिचुएशन में डालेगा जहां आपको जब सिचुएशन से आगे निकलेंगे तब आपको ऐसा लगेगा कि यार वो सिचुएशन थोड़ी ख़राब थी बट ठीक थी। <laughs> ठीक है, तो वो ऐसा लगेगा, लेकिन ये आपका फीलिंग जो है ये पूरा टेम्परेरी होगा, थोड़े दिन में चीज़ें वापस ठीक हो जाएंगी। आप इस महीने किसी एक ऐसे निर्णय पर पहुंच सकते हैं, एक ऐसे डिसीजन पर पहुंच सकते हैं जो आपके जीवन को आगे नई गति, नई दिशा देनी शुरू कर दे। लेकिन समस्या ये है कि उस निर्णय पर पहुंचने के बाद आप उस निर्णय पर काम करें, क्योंकि ऐसा दिखता है कि आप उस निर्णय पर काम नहीं करेंगे जैसा आपने पीछे कई बार किया है अपने जीवन में। एक बढ़िया और गंभीर निर्णय लिया, कार्य नहीं किया, सिचुएशन आगे चली गई, समय बीत गया। समय बीतने के बाद आपने सोचा कि ओह, मैंने अगर उस समय वैसा किया होता तो आज ऐसा हो जाता, बेनिफिशियल मेरे लिए। तो वो इस बार भी आ रहा है। अच्छा, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जब डिसीज़न लीजिएगा तो बस कर्म पे ध्यान रखिएगा। प्रेजेंट के कर्म को अगर आप मैनेज करते हैं तो फ्यूचर अपने आप ठीक हो जाएगा। फ्यूचर को बनाने के लिए कर्म करना थोड़ा सा परेशानी डाल देगा आपके दिमाग में। उसका रीज़न ये है कि फिर वो एक प्रेशर क्रिएट कर देगा और वो दबाव आपको सही कर्म करने से रोक देगा। ये महीना प्रेम संबंधों के लिए अच्छा भी है और बुरा भी है। अपने साथी का रिस्पेक्ट करें, ख्याल रखें और कोई भी ऐसी बात अपने पार्टनर को ना कहें जो चुभ जाए, जो उसके दिल को बेध दे। इस बात का अगर ध्यान रखेंगे तो प्रेम संबंधों में चीज़ें सही रहेंगी, अन्यथा कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। ओवरऑल एक दृष्टि में अगर देखें तो ये महीना आपके लिए मिला जुला रहेगा, कई उतार चढ़ाव भी लेकर आएगा। लेकिन अगर आप अपनी सोच और काम करने के तौर तरीकों में समन्वय बना पाएँ, जिसको बोलचाल की भाषा में कहते हैं कथनी और करनी में अंतर, ये अंतर न रख करके अगर आप उसको सिंक कर पाएँ, एक साथ मिक्स कर पाएँ कि जो सोचा, जो कहा वो किया, या जो प्लान बनाया उस प्लान पर काम किया, तो आपके लिए रिजल्ट ऑसम हो जाएंगे। और अगर नहीं किया तो रिजल्ट टल जाएंगे, फिर शायद भविष्य में आप करें और भविष्य में शायद वो चीज़ें आपके लिए काम आ जाएं। तो ये था एक ग्लांस में, एक दृष्टि में कि आपका मार्च का महीना कैसा रहेगा। अब आज की ओरेकल डेक, और देखते हैं कि जीवन के अलग अलग एस्पेक्ट पर ओरेकल डेक आपको क्या बताती है। आज मैंने बिल्कुल नई ओरेकल डेक ली है, मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। इसका नाम है वाटर अल्केमी। तो हर बार मैं ओशो जेन टैरो से रीड करता था, आज वाटर अल्केमी टैरो डेक ली। बहुत प्यारी टैरो डेक है और ये ओरेकल कार्ड्स हैं, तो ये थोड़ा सा ट्रेडिशनल से डिफरेंट होते हैं और इनकी इन्फॉर्मेशन लेकिन बहुत डीप होती है। ठीक है, सबसे पहले आपकी लव लाइफ, लव लाइफ से रिलेटेड मेरे पास जो कार्ड आया है ये है रिपल। प्रेम संबंधों में कहता है कि आपको कभी कभी लगता है कि आप एक ऐसी पोजीशन पर हैं जहां पर आपको होना चाहिए। कभी कभी लगता है कि प्रेम संबंधों में आपको वो मिलना चाहिए जो आप चाहते हैं। कभी कभी लगता है कि मैंने बहुत कुछ किया बट उसने नहीं किया। तो अपने आप में जो ये कंपैरिजन वाला माइंडसेट है ये किसी काम का नहीं है, ये आपको बेनिफिट्स नहीं देने वाला।
कुछ चीज़ें हमें दिखती हैं और कुछ चीज़ें नहीं दिखती, इसी को प्यार कहते हैं। प्यार में सब कुछ दिखता नहीं है, कुछ बातें फीलिंग्स और भावनाओं में छुपी होती हैं, कुछ बातें सबकॉन्शियस माइंड में भी छुपी होती हैं, कुछ बातें हमारे एक्शंस में होती हैं, लेकिन वो एक्शंस ऐसे वाले जो हम सोच कर नहीं कर रहे होते हैं। किसी को रोज़ एक फूल देने का मतलब उससे प्यार है नहीं, ज़रूरी नहीं है। हो सकता है उसके लिए अपने दिल में एक ऐसी जगह को क्रिएट कर लेना जिसे कोई और नहीं भर सकता, यही सबसे बड़ा प्यार हो। मैंने कहा हो सकता है, क्योंकि हर एक का पैरामीटर अलग होता है और प्यार तो एक तरफा चीज़ है, ये पहले भी मैंने बताया है। तो इस महीने का जो आपका प्रेम संबंध है, अगर आप अपने साथी का मान रखते हैं, सम्मान करते हैं, उसकी केयर करते हैं, उसे केयर करने का मतलब ये नहीं है, सम्मान करने का मतलब ये नहीं है कि आप उसके सामने झुके नतमस्तक हो, नहीं। सम्मान करने का मतलब है इक्वलिटी देना, बराबर सम्मान हम बराबर वालों को दे सकते हैं या अपने से बड़ों को। जो हमसे छोटे हैं उनको हम नॉर्मली सम्मान नहीं देते। यहाँ उम्र की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ ऊंच नीच की बात कर रहा हूँ, छोटे बड़े की। एक राजा अपने सिपाहियों को सम्मान नहीं दे पाता है, ठीक है, लेकिन अगर वो राजा अपने सिपाहियों को उनके योग्य उनके योग्य उचित सम्मान दे, अब उनको ऐसा सम्मान न दे कि दूसरे देश का राजा जो आए उसको जैसा सम्मान दिया जा रहा वैसा सम्मान अपने सिपाही को दे, नहीं, फिर गड़बड़ हो जाएगी। क्यों? क्योंकि वह उस सम्मान के योग्य नहीं है, वह अपने उस पोजीशन के योग्य है, ठीक है। दोनों में अंतर है। सम्मान देने का मतलब ये नहीं होता जैसे कोई बड़े बुजुर्ग आ गए हम उनका पैर छू लेते हैं, छोटे बच्चे का सम्मान करना चाहिए, छोटा बच्चा है हम उसके पैर छू लें तो फिर ये पागलपन हो जाएगा। लेकिन वही छोटी बिटिया आ जाए उसके पैर छुएं तो ये सम्मान है, क्योंकि भारत में छोटी लड़कियों के पैर छुए जाते हैं, उनको देवी का रूप माना जाता है, ठीक है। लेकिन लड़के छोटे होते तो उनका पैर नहीं छूते हैं। <laughs> तो यथोचित सम्मान अपने पार्टनर को अगर आप देते हैं, और देने के, यहाँ बात हुई देने की, देने के बाद आप उसकी परवाह नहीं करते कि वो क्या करेगी या क्या करेगा। सम्मान का मतलब ये नहीं कि उसको पकड़ें बैठाएं और कहें चलो हम तुम्हारा सम्मान करते हैं। आपके बॉडी लैंग्वेज, आपके वर्ड से, आपके बोलचाल से, आपके तौर तरीकों से वो दिखना चाहिए, तो चीज़ें सही रहेंगी। अपने भूतकाल के बारे में जो भी आपका पास्ट रहा है किसी भी तरह का, भले वो दो दिन पुराना पास्ट हो, कोई ऐसी चीज़ जो आपको लगता है कि अगर ये बात मैंने अपने साथी को बताई तो ये उसे दुख देगा, वो बातें अपने साथी को नहीं बतानी है। इसका ये मतलब नहीं है कि आप कुछ छिपा रहे हैं। कभी कभी कुछ चीज़ों को नहीं बताना भी बहुत काम करता है। और प्रेम संबंधों में इस महीने अगर आप कुछ छोटी मोटी बातों का ध्यान रख लेते हैं तो अच्छी तरह से ग्रोइंग रिलेशनशिप आपका रहेगा और आप खुश रहेंगे। फैमिली फैमिली से रिलेटेड मैटर्स के लिए मेरे पास कार्ड अपीयर हुआ है।
स्टिल वाटर्स, स्टिल वाटर्स ये कार्ड कहता है कि पारिवारिक मामलों में आपको यह समझना होगा <clears throat> कि आप अपने परिवार के प्रति अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी से, जिम्मेदारियों से और परिवार के साथ के अपने संबंधों को झुठला नहीं सकते। <clears throat> आप कुछ करें या ना करें, आपकी एक नैतिक जिम्मेदारी परिवार के प्रति है। आप चाहे जो कर लें, आप अपने पारिवारिक संबंधों को झुठला नहीं सकते। चाहे झगड़ा हो जाए, भाई भाई का रिश्ता खत्म हो जाता है, बातचीत नहीं होती, आना जाना बंद हो जाता है, दुनिया को कहते हैं दुश्मन है, लेकिन दुनिया कहती है देखो दोनों भाई आपस में दुश्मन हो गए। वो भाई जो रिश्ता शब्द है रिलेशन का, वो नहीं टूटता। मित्रता टूट जाए तो टूट सकती है कि भाई पहले दोस्त थे अब दुश्मन है, स्टेटस चेंज हो गया। लेकिन भाई चाहे साथ रहे, बहन चाहे साथ रहे या ना रहे, वो रिलेशनशिप का स्टेटस नहीं बदला जा सकता। तो ये चीज़ आपको इस महीने समझनी है, बस समझनी है, इसमें कोई झगड़े वाला मामला नहीं, बस अपने मन में ये समझें और कोशिश करें कि इस महीने आप बस अपनी पारिवारिक जिम्मेदारियों को पूरा करें, कुछ भी अतिरिक्त करने को नहीं कहा जा रहा। एक मतलब जिसको कहते हैं बोलचाल में, एक पैसे का काम नहीं, एक पैसे का भी एक्स्ट्रा वर्क करने के लिए सजेस्ट नहीं किया जा रहा। बस आपका जो रोल है फैमिली में, <clears throat> आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसे आप पूरा करें और उसे पूरा करने के लिए थोड़े से जो एफर्ट आपको करने पड़ेंगे वो करें। परिवार के दूसरे सदस्यों को जज ना करें और ज़रूरत पड़ने पर ही अपनी राय मशवरा परिवार को दें। इस महीने आपके पारिवारिक संबंधों में और ग्रोथ होगी अगर आप इन छोटी बातों को मान जाते हैं तो, और अगर नहीं मानते हैं तो आपको ऐसा फील होगा कि आप परिवार से थोड़ा अलग थलग पड़ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद परिवार के प्रति आपकी जो एक निष्ठा, कभी कभी ऐसा होता है कि फैमिली के साथ आप कितने भी पॉजिटिव या निगेटिव, चलो निगेटिव कहते हैं, परिवार के साथ आप कितने भी निगेटिव माइंडसेट में हो, लेकिन आपकी एक अंतरात्मा की निष्ठा परिवार के साथ जुड़ी होती है, वो आपको कचोटेगी। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि ये ना हो। ये महीना फैमिली को लेकर के बिल्कुल बुरा नहीं है, लेकिन आपके कुछ व्यवहार ऐसे हो सकते हैं जिससे ये उलट जाए, इसलिए ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं आपके फिनांसेस की। फिनांस के लिए कार्ड आया है फ्लूइड्स। ये कार्ड कहता है फाइनेंशियल मैटर्स में आपको सिर्फ ये समझना होगा कि मुझे अपने सही इन्वेस्टमेंट करने कैसे हैं, क्योंकि आपके सही इन्वेस्टमेंट के बेसिस पर ही कल को वो इन्वेस्टमेंट बढ़कर ग्रो होकर के मैच्योर होकर के आपको मैच्योरिटी रिजल्ट देगा। भाई कहीं आपने दस हज़ार रुपया लगाया, अगर चलो बैंक में लगाया, बैंक कहता जी हम आपको पाँच साल के बाद या सात साल के बाद इतना देंगे, तो वो पैसा बढ़ेगा। लेकिन अब मैं सिर्फ एग्जाम्पल लिया, मैं ये नहीं कह रहा आप बैंक में डालो या कहाँ डालो, मर्जी आपकी जहाँ मर्जी। बस इतना ध्यान देना है कि आप जो भी इन्वेस्टमेंट करें वो सेफ रहना चाहिए, वो रिस्की इन्वेस्टमेंट इस मार्च के महीने में नहीं होना चाहिए।
और इस मार्च के महीने में अगर आप अपने धन को एक जगह रखने की बजाय अलग अलग जगहों पर फैलाना शुरू करते हैं, जैसे वो बोलचाल में कहते हैं ना कि अपने सारे अंडे एक डोलची में मत रखो क्योंकि वो डोलची गिरी तो सब टूट जाएगा, तो अलग अलग रखो। पैसों के मामले में ये कहा जाता है। तो इसका मतलब है कि आप अपने इन्वेस्टमेंट्स को अलग अलग तरीकों से विस्तारित करें, कुछ इधर कुछ उधर कुछ उधर, ऐसे करें जिसका आपको जिस पर आपको भरोसा भी हो। ऐसा नहीं कि सुनी सुनाई बात, इसने बताया अच्छा वो वो उसने बताया वो तो वो, ऐसा नहीं, नहीं आप समझ रहे हो, आपकी अंडरस्टैंडिंग में आ रहा हो, तब ये करना है। और अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके इन्वेस्टमेंट्स आपके लिए काफ़ी मददगार साबित होंगे आने वाले भविष्य में, जिस तरह आप चाहते हैं रिजल्ट्स वो मिल जाएंगे। दूसरे, इस महीने फाइनेंशियल गेन होने की पॉसिबिलिटी बहुत अच्छी दिखती है। आप व्यापार में हैं या जॉब में हैं, जो भी करते हैं उस प्रोफेशन में इस महीने कुछ ऐसे उपलब्धियां होंगी, कुछ ऐसा तरक्की होगी जो आपको और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट देगी, यानी फाइनेंशियल रूप से, आर्थिक दृष्टिकोण से आप और मजबूत होंगे इस मार्च के महीने में। और बस इतनी ही चीज़ें हैं, ठीक है। सावधानी करने सावधानी के बारे में मैं सोच रहा था कि कोई सावधानी इसने नहीं बताई अदरवाइज़ में। तो मार्च के महीने में आप मजबूत होंगे, सब कुछ ठीक है। सावधानी जो बरतनी है उसके बारे में जब इसमें मैं देखना शुरू किया तो उसने कहा कि सावधानी के मामले में आपको बस इतना करना है कि आपको कुछ चीज़ें मालूम हैं, आपको ऑब्जर्व है कि फला चीज़ करने से मेरा धन का नुकसान हो ही जाएगा, क्लियर है, तो वो स्पेसिफिक चीज़ नहीं करनी है। ऑक्यूपेशन यानी आपके व्यापार, जॉब, बिजनेस जो भी आप करते हैं उससे रिलेटेड कार्ड अपीयर हुआ है सिनोट। सिनोट का कार्ड कहता है कि अपने प्रोफेशनल मामलों में, आपके जो भी बिजनेस है या ऑक्यूपेशन है उसमें आप बस अपने आप को परंपरावादी बनाए रहें, रूढ़िवादी बनाए रहें। व्यापार आपका है, व्यापार आपका कैसे चलता है, जिस ढर्रे से, जिस तरीके से आप अभी तक अपने बिजनेस को चला रहे हैं और जो तरीका काम कर रहा था, ऐसा नहीं कभी कभी होता है ना कि हम कोई तरीका फॉलो कर रहे हैं वो तरीका काम नहीं कर रहा, अभी उस पर भी आऊँगा। जो तरीका काम कर रहा है, जिसे बोलचाल की भाषा में कहते हैं घोड़ा दौड़ रहा है तो चाबुक मत मारो, यही चीज़ ये आज बता रहा है कि इस मार्च के महीने में अगर आपके व्यापार, आपके ऑक्यूपेशन, प्रोफेशन में चीज़ें सुचारू रूप से चल रही हैं तो उसे चलाए रखिए, चलायमान रखिए, ट्रेडिशनल परंपरा का पालन करिए और बिल्कुल उसमें नई चीज़ों को इन्वॉल्व मत करिए। अगली बात यह कहता है कि आधे मार्च बीतने के बाद में, यानी पंद्रह मार्च बीतने के बाद में कोई नई योजना, कोई नया आइडिया किसी से मिला हुआ या कहीं से समझा हुआ आपको मिल सकता है और वो इतना प्योर और फाइन होगा जिसके बारे में आप अश्योर होंगे कि ये आइडिया अपने बिजनेस में या अपने प्रोफेशन में डालने से मुझे काफ़ी लाभ होगा। मतलब आपको रिस्क बिल्कुल फील ही नहीं होगा कि नहीं वो ये वाला नहीं है ईगो कि दिमाग ख़राब है और आपने उसको लगा दिया और बाद में सोचा अरे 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 गलती होगी, नहीं, ये नहीं, वो बिल्कुल ऑब्जर्व्ड होगा, सोचा समझा होगा, बिल्कुल मैच्योर प्लान होगा। उसे यूज़ करने से बेहतर रिजल्ट्स आपको मार्च एंड तक या उसके आगे मिल जाएंगे। वो वाले मामले जहां आपके बिजनेस तरीके या आपके प्रोफेशनल तौर तरीके काम नहीं कर रहे और आपको नुकसान हो रहा है, वहां आपको अपना तौर तरीका बंद करना होगा। भाई आप जो भी बिजनेस कर रहे हैं, जो भी प्रोफेशन में आप जॉब कर रहे हैं, दुकान कर रहे हैं, सेल्समैन का काम कर रहे हैं, ठीक है, मार्केटिंग का कुछ भी कर रहे हैं, जो भी आप कर रहे हैं उसे करने का एक सामाजिक तौर तरीका भी है। जैसे बिजनेस करने का सामाजिक तरीका क्या है? आपकी एक दुकान होनी चाहिए, दुकान में सामान रखिए, सुबह खोलिए, शाम को बंद कर दीजिए, ठीक, साफ सुथरा रखिए। इसके अलावा सामाजिक तौर तरीका कुछ नहीं ना। तो अगर कहीं कोई दिक्कत हो रही तो सामाजिक तौर तरीके जो हैं, सोशल ट्रेडिशन, उसको फॉलो करिए। उसे फॉलो करेंगे तो चीज़ें कंट्रोल होती चली जाएंगी। आपकी एजुकेशन से रिलेटेड कार्ड मेरे पास अपीयर हुआ है, मून। मून का कार्ड कहता है कि मूड में, मून का कार्ड कहता है मूड में स्विंग लाने की बजाय उसे बैलेंस रखिए, अपनी यिन और यांग एनर्जी को एकदम बैलेंस बना करके रखिए। तो आपके एजुकेशनल मैटर्स में आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आप परेशान हैं, हेक्टिक हैं या तनाव है या बुक आपको समझ में नहीं आ रही या सिलेबस आपको परेशान कर रहा है। अपने आप को बैलेंस करिए। हम कई बार सिचुएशन को बैलेंस करने की कोशिश करते हैं, हमें कोई क्वेश्चन पेपर मिल जाए, ये हो जाए, वो हो जाए, शॉर्टकट लगाने का कोशिश दुनिया भर का। ये कहता है कुछ मत करो, बाहर अंदर बैलेंस कर दो। अगर अंदर अंतर्मन को, अपने आप को बैलेंस कर दिया और अपने मूड को ईजी कर लिया तो जो भी एजुकेशनल मैटर्स में या आपकी स्टडी में आप चाहते थे कि रिजल्ट आपके हिसाब से आए या सिचुएशन आपके हिसाब से चलनी शुरू हो, वो एक्चुअली हो जाएगा और उसका अच्छा खासा बेनिफिट भी आपको मिलेगा। इस महीने अपने एजुकेशन या स्टडी मैटर्स में आप हाई इमोशंस में भी जा सकते हैं। उस हाई इमोशन की वजह से आपको अपने पास्ट में की गई गलतियां और प्रेजेंट की कमियां बहुत ज़ोर से फील होंगी। उन्हें साइड रखिए और बस अपने आप को बैलेंस करके अपनी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए। रिजल्ट्स आपके अच्छे और आपके फेवर में आएंगे जैसा आप चाहते हैं। हेल्थ रिलेटेड मैटर्स में कार्ड अपीयर हुआ है मेरे पास में, इवेपोरेशन। इवेपोरेशन ये कहता है कि अच्छा जी, ये कहता है कि हमारे स्वास्थ्य में हर क्षण कुछ ना कुछ समस्या आ रही है। ये बड़ी स्पिरिचुअल लाइन है जो इसने कहा। विज्ञान भैरव तंत्र में भगवान शिव कहते हैं कि हे पार्वती, प्रत्येक आभास सीमित है, सर्वशक्तिमान में विलीन हो रहा है। प्रत्येक आभास जो भी दिखता है वो आभासी है। आभासी कैसे है? ये दुनिया ईश्वर ने बनाई, और बहुत सारे लोग कहते हैं ये संसार तो ये जगत माया है। माया मतलब ईश्वर के द्वारा बनाया गया एक खेल। माया का मतलब ये नहीं है कि नकली है, हम असली नहीं है, ऐसा नहीं है ना। जैसे नाटक होता है, अब कहते हैं नाटक तो झूठ है, भले झूठ हो, लेकिन जब वो नाटक खेला जा रहा है स्टेज के ऊपर, कलाकार असली हैं, मंच असली है, उनके कपड़े असली हैं, उनका मेकअप असली है, उनके डायलॉग्स उनके मुंह से निकलते हुए असली हैं, भले वो किसी कहानी का हिस्सा है। और उनके चेहरे पर जो भाव, भले वे झूठ मूठ में लाए गए हों, लेकिन हैं असली, वह सचमुच के लगते हैं। अगर सचमुच का ना लगे तो फिर फायदा क्या उस नाटक का। तो इसी को माया कहते हैं। <laughs> ठीक है, तो यहाँ ये कहता है कि हेल्थ के मैटर्स में आप ये समझें कि आपकी हेल्थ हर क्षण क्षीण हो रही है, हमारा स्वास्थ्य हर समय खराब हो रहा है, हम सब मरने वाले हैं, एक समय आएगा सभी मर जाएंगे। तो जाहिर है हम एक एक तरीके से टेक्निकली अपनी अपनी मृत्यु की ओर जा रहे हैं। तो जब मृत्यु की ओर जाएंगे तो क्षय होगा, यानी ह्रास हो रहा है, नुकसान होता जा रहा है हमारी हेल्थ में। तो ये एक नॉर्मल ट्रेडिशनल लाइन इसने कही, थोड़ा सा स्पिरिचुअल आ गई थी, खैर। लेकिन अब कहता है आगे कि इसके बावजूद आपकी अपनी ड्यूटी जो है उसे पूरी रखिए, यानी अपनी हेल्थ को लेकर के आपकी अपनी जो ड्यूटी है, खाने पीने का समय सही होना चाहिए, अपनी बॉडी की जो देख रेख है वो सही होनी चाहिए, बस उतने का ध्यान रख लीजिए तो आपको हेल्थ रिलेटेड इश्यूज नहीं होंगे। और अगली बात, ये तो था उनके लिए जो लोगों को हेल्थ में कोई इशू नहीं है, ठीक है, उनके लिए था कि इसको समझें, बस आप नॉर्मल तरीके से अपनी लाइफ को जिएं। इतनी सी चीज़ को बताने के लिए इसने मुझे इतना घुमा दिया। <laughs> अच्छा, अब उनकी बात जिनकी हेल्थ में इश्यूज हैं, ये मार्च का महीना आपकी हेल्थ के इश्यूज को रिजॉल्व करने में आपकी मदद करेगा। इस मार्च के महीने में आपको अपने डाइट पर थोड़ा ध्यान देना चाहिए, जिसमें लिक्विड चीज़ें, रसदार चीज़ें, ऐसे फ्रूट्स या ऐसी चीज़ें जो भी हैं, मतलब खाने पीने में जिसमें रसीली चीज़ें होती हैं, ठीक है, उसे अगर ऐड करेंगे तो आपकी हेल्थ में इस मार्च के महीने में काफ़ी इम्प्रूवमेंट होगी। और उन लोगों के लिए जिनकी उम्र अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी ईयर प्लस हो गई है और लगातार वे अपनी हेल्थ में रह रह करके समस्या को देख रहे हैं, उनके लिए सजेस्ट करता है कि बीच बीच में नारियल पानी पीना ज़रूरी है।
बस इतना ही बताया इसने हेल्थ के लिए। तो पाइल नंबर वन ये थी आपकी आज की रीडिंग कि आपका मार्च का महीना कैसा रहेगा। आज की रीडिंग आपको कैसी लगी, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. Hello pile number two, आप सबका स्वागत आपकी रीडिंग में। आपने गुजिया को चुना था, <laughs> एज अ पाइल सिंबॉलिक मेरे बगल में लगा दी गई है, तो हम सभी की फेवरेट गुजिया। चलिए शुरू करते हैं आपके लिए रीडिंग और देखते हैं कि आपका मार्च का महीना कैसा रहने वाला है, क्या टैरो आपके लिए लेकर के आ रहे हैं। पहला कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है the hermit. Second position पर आपके लिए two of swords. Card number three है queen of cups. Fourth position पर आपके लिए है फाइव ऑफ सोर्ड्स और अंतिम कार्ड आपके लिए है एट ऑफ कप्स। तो पांच कार्ड्स आपके लिए आ चुके हैं ट्रेडिशनल टैरो से। एक संघर्ष की या संघर्ष में स्थिति आपकी दिखती है जो पिछले काफ़ी समय से आपके जीवन में है। हालांकि आपने उस संघर्षात्मक स्थिति के साथ जीवन को जीने की कला सीख ली है, लेकिन वो संघर्ष खत्म नहीं हो रहा। इस मार्च के महीने उसके खत्म होने की शुरुआत हो सकती है अगर आप एक चीज़ पर बिल्कुल रिस्ट्रिक्ट हो जाएं, दृढ़ संकल्प ले लें, और वो बस इतना सा है कि मल्टीटास्किंग ना करें। मल्टीटास्किंग आपके लिए मुसीबत कर रही है। बीच बीच में छोटे मोटे काम में मल्टीटास्किंग करना एक अलग चीज़ है। एक बड़े टारगेट को अचीव करते हुए साथ ही साथ दूसरे टारगेट पर भी काम करना मुश्किल हो जाता है। तो मल्टीटास्किंग को रोकना है पहली चीज़, और एक टारगेट के क्लोज होने के बाद ही दूसरे टारगेट पर काम करना है। आपकी एक और समस्या रही है कि आपका अपना अंतर्मन ही आपको गलत रास्तों पर भेज देता है, और ये बात बिल्कुल गलत है कि आपका अंतर्मन, आप आप अपने आप से जो निर्णय ले लेते हैं वो गलत हो जाते हैं। ऐसा ये सही नहीं है। सही क्यों नहीं है वो बताता क्या है, कहता है जो निर्णय सोचा गया था वो लेने की बजाय फिर से विचार करके जो निर्णय नहीं लिया जाना चाहिए वो ले लेते हैं। आपने अपने आप में विचार किया, आपके दिमाग ने कहा अच्छा ये काम ऐसे करते हैं, फिर आपने वो काम वैसे नहीं किया, फिर आपने सोचा अच्छा मैं थोड़ा और विचार करूं, फिर से सोचा। अब दिमाग का एक हिस्सा कह रहा नहीं ये वाला तरीका सही है, आपने कहा नहीं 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 मुझे तो ये वाला तरीका लेना है, और बाद में जाकर उधर से गड़बड़ हो गई। तो ये आपकी अपनी दुविधा है, आपकी दुविधा भी आप क्रिएट कर रहे हो, तो ये चीज़ आपको क्रिएट नहीं करनी है। आपका अपने आप में एक अपने प्रति रेजिस्टेंस का भाव आना चाहिए। अगर आप इसे ला पाते हैं तो चीज़ें अच्छी। देखिए यहाँ मेरे पास जो आ रहा है वो ये है कि आपके जीवन की मल्टीपल प्रॉब्लम्स की देन आप खुद हैं और आप बस अपने आप को सही ढंग से ऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं, जिसकी वजह से रिजल्ट्स आपके अच्छे नहीं आ रहे हैं। जैसे आप अपने मन की, अपने दिल की, मन नहीं, अपने दिल की बात नहीं सुनते हैं, आप ज़रूरत से ज़्यादा स्ट्रेस ले लेते हैं, आप चीज़ों को अपने मन में ज़रूरत से ज़्यादा एग्जैजरेट कर देते हैं, जिसको अतिरेकता कहते हैं, एक्सट्रीम कहते हैं, बढ़ा ले जाते हैं, और आप अपने आप को ही अपनी सिचुएशन के बेसिस पर एक ऐसी दुविधाजनक स्थिति में डाल देते हैं जहां आपको खुद को नहीं डालना चाहिए। जब आपके पास रास्ता नहीं मिलता तो आप अपने आप को बेचारा भी अनुभव करते हैं, और जब रास्ता मिल जाता है तो आपको लगता है कि अब आपने किला जीत लिया, लेकिन ठीक उसके बाद पता चलता है कि आप फिर एक स्थिति में फंस गए। उस स्थिति में फंसने के बाद आपको समझ में आता है कि इसका सामना नहीं किया जा सकता। कई बार आप हार मानकर पीछे हट जाते हैं तो फिर चीज़ें ख़त्म, और कई बार जब आप हार मानकर पीछे नहीं हटते तो फिर आप उसमें आगे बढ़ जाते हैं और जीतने की कगार पर आ जाते हैं। ये सारी चीज़ें उठापटक पॉजिटिव और नेगेटिव होने के बावजूद आप एक असंतुष्टि में, असंतुष्टि के भाव को अपने मन में देखते हैं। इस असंतुष्टि के भाव के प्रति आपकी अपनी जो फीलिंग्स हैं वो एक्चुअली काफ़ी निगेटिव है। तो इन सारी चीज़ों को इस महीने आप पॉजिटिव कर देते हैं। होली का जो पर्व होता है उसमें कहते हैं ना, पुरानी बातों को भूलो, चलो सबसे गले मिलो, दुश्मनी छोड़ो, दोस्ती कर लो। तो यहाँ इस महीने आपको अपने आप से दुश्मनी बंद करनी है और अपने आप से दोस्ती करनी है। अगर आप अपने आप को इस महीने मैनेज कर ले जाते हैं, जिसकी फुल पॉसिबिलिटी है, तो आपकी सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। और ये कैसे करेंगे? दृढ़ संकल्प, संकल्प संकल्प की शक्ति का इस्तेमाल ना कर पाने की वजह से ये सारी आपाधापी आपके जीवन में बनी हुई थी। और इस महीने एक तरह से समझें तो ये पर्व होली का आपको बहुत सारे मौके दे रहा है जब आप अपने आप में संतुलन स्थापित कर सकें। और ये संतुलन स्थापित करने की शुरुआत बता देता हूँ कैसे करनी है। शुरुआत करनी है आपको अपने आप में एक छोटी सी लिस्ट बनाने से, चाहे वो आप पेपर पे बनाएं, मोबाइल के नोट्स में बना लें या अपने दिमाग में बना लें। अभी तक के जीवन में आपने पॉजिटिवली, सकारात्मक रूप से क्या क्या हासिल किया है, कमियां नहीं, उपलब्धियां। पाँच छः की लिस्ट, बहुत ज़्यादा लंबी नहीं बनी, पाँच या छः टॉप की, उनकी लिस्टिंग कर लीजिए और उसको याद रखिए। जब आप आपको याद रखने को कहा गया, किसी को बताने को नहीं कहा गया, उसकी वाहवाही करने को नहीं कहा, किसी से उसके बारे में एप्रिसिएशन लेने को नहीं कहा गया है कि आप दो लोगों को बताएं और सोचें कि वो मेरी पीठ थपथपाएं, नहीं, ये नहीं। आपको सिर्फ वो याद रखना है, क्योंकि वो याद आपके मोटिवेशन को हमेशा ऊपर उठाकर रखेगी, जिसकी आपको बहुत ज़रूरत है। ये महीना आपके लिए अच्छे और बुरे दोनों तरीके से रिफ्लेक्ट कर सकता है। सिचुएशन आपके ऊपर डिपेंड करती है। अगर आप गलत ऑपरेट करेंगे तो बहुत बुरे रिजल्ट्स आएंगे, पॉजिटिवली ऑपरेट करेंगे तो रिजल्ट्स बहुत पॉजिटिव आ जाएंगे। तो ये था एक दृष्टि में कि आपका मार्च का महीना कैसा रहेगा। अब आज की ओरेकल डेक, और आज की ओरेकल डेक हमारी है मैं आपको इसको दिखा दूं, ये नई टैरो डेक मंगाई मैंने, ये है ओरेकल डेक वाटर अल्केमी। तो आज इससे मैं रीडिंग कर रहा हूँ और देखते हैं कि लाइफ के अलग अलग एस्पेक्ट पर इस ओरेकल डेक की क्या गाइडलाइन आपके लिए आती है, कि जीवन के अलग अलग पहलुओं पर क्या बताता है। सबसे पहले आपकी लव लाइफ, लव लाइफ से रिलेटेड कार्ड अपीयर हुआ है मिस्ट। ये कार्ड कहता है कि प्रेम संबंधों में आपको बस अपने आप में स्थिरता लाने की ज़रूरत है। अपने पार्टनर की परवाह को थोड़ी छोड़िए। परवाह छोड़ने का मतलब ये नहीं है कि उसकी केयर मत करें। अब ऐसा नहीं है कि आप पत्नी हैं तो पति को खाना देना बंद कर दें, ये नहीं है। परवाह छोड़िए का मतलब उसकी साइड के प्यार की परवाह को छोड़ दीजिए, अपनी साइड से अपनी चीज़ों को सिर्फ इस महीने मैनेज कर लीजिए और कोई अजम्पशन, कोई आ, वो मत बनाइए, होप, उम्मीद, वैसा होप नहीं, अजम्पशन का मतलब होता है कोई कल्पना मत बनाइए अपने दिमाग में कि ऐसा या वैसा वो वैसा। इस महीने प्रेम संबंधों में आपके लिए ये महीना बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स लेकर के आ सकता है, लेकिन आपको अपने आप में थोड़ा सा स्थिर होना होगा, क्योंकि आपकी अपनी स्थिरता अगर नहीं होगी तो आपके अपने अस्थिर होने का रिफ्लेक्शन आपको अपने पार्टनर की साइड से भी मिलेगा और प्रेम में जब दोनों अस्थिर हो जाएं तो चीज़ें खराब हो सकती हैं। इसलिए आपको अपनी साइड की स्थिरता लानी होगी और जब अपनी साइड की स्थिरता आप ले आते हैं, ठीक है, तो उसके बाद आपके रिलेशनशिप में इम्प्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगी। आप मैरिड कपल हैं या अनमैरिड कपल हैं, दोनों ही कंडीशन में आपका खुद को मैनेज करना आपके प्यार के फूल को खिला देगा और आपके प्यार में एक नई बहार, एक नई सुबह जैसी चीज़ें आएंगी। पीछे पास्ट में जो झगड़े वगैरह की स्थिति थी या एक ट्रस्ट का छोटा इशू बना था, उन सारी चीज़ों से आप ओवरकम करेंगे और एक दूसरे के साथ में आप और ज़्यादा इम्प्रूवली आगे बढ़ेंगे, लाइफ में ग्रो करेंगे। लेकिन आपको अपने आप में थोड़ा स्थिर होना पड़ेगा। अगर आपके अंदर वाचालता रही, यानी कि वोलाटाइलनेस रही, आप हिलते डुलते रहे, संकल्प की शक्ति कमज़ोर रही, तो इस महीने प्रेम संबंधों में आपको लगातार ऐसा फील होगा कि आपके साथी के दिल में आपके लिए प्यार रह नहीं गया, जबकि ये मामला बिल्कुल उल्टा होगा। आपके दिल में अगर आप टटोलेंगे तो उसके लिए प्यार की वो फीलिंग्स नहीं आ रही होगी और यही फीलिंग उससे टकरा कर रिफ्लेक्ट होकर आप तक आएगी और आपको ये फील होता चला जाएगा। तो ये ना हो, इसलिए ध्यान रखिए। फैमिली रिलेटेड मैटर्स पे कार्ड मेरे पास अपीयर हुआ है रेन। रेन, बारिश। ये कहता है कि फैमिली मैटर्स में इस महीने आपको किसी प्रकार की असुविधा का सामना नहीं करना पड़ेगा जब तक आप स्वयं को ही असुविधाजनक स्थिति में ना डाल दें।
और आसान शब्दों में, आप घर के अंदर हैं, बाहर बारिश हो रही है, घर के अंदर रहिए, बारिश में नहीं भीगेंगे, आपको कोई असुविधा नहीं होगी। आप ज़बरदस्ती बाहर चले जाएं, भीगना शुरू कर दें और भीगे कपड़ों में वहाँ पर काफ़ी देर तक खड़े रहें, आपको नुकसान भी होगा, आपकी तबीयत भी ख़राब हो जाएगी और आपको अनकंफर्टेबलनेस भी फील हो जाएगी। तो वो आपने खुद के लिए बुला लिया। बारिश का आनंद लेना और बारिश में भीग जाना, दोनों में अंतर है, ठीक है। तो यहाँ पर यह कहता है कि इस महीने पारिवारिक मामलों में चीज़ें बड़ी पॉजिटिव और अच्छी रहेंगी, हर तरफ से परिवार का सपोर्ट आपको रहेगा। लेकिन इस महीने आप अपने परिवार को लेकर के अगर किसी प्रकार की असुविधाजनक स्थिति को क्रिएट करते हैं तो उसका सबसे बड़ा नुकसान आपको होगा। परिवार में किसी मेहमान के यानी कोई गेस्ट आपकी फैमिली में आ जाए, इसकी भी पॉसिबिलिटी आपके लिए दिख रही है। और उन लोगों के लिए, उन कपल्स के लिए जो अपनी फैमिली को बढ़ाना चाहते हैं और बेबी के लिए ट्राई करना चाहते हैं, मार्च का महीना बड़ा फ्रूटफुल रहने वाला है। इस महीने आपके या मतलब कपल के कपल में जब लड़की है उसके कंसीव कर जाने की पॉसिबिलिटी बहुत अच्छी आ रही है। ये महीना खुशनुमा है, परिवार में अच्छा वातावरण रहेगा। आप अपने मन को बिना किसी वजह के निराशाजनक स्थिति में ना लाएं, क्योंकि अगर आप फैमिली पर्सन्स को जज करना शुरू करेंगे तो आपका मन निराश होता चला जाएगा। ये ना करिए तो सारी चीज़ें पॉजिटिव और आपके फेवर में। फिनेंशियल मामलों के लिए कार्ड अपीयर हुआ है बाथिंग। ये कार्ड कहता है कि फाइनेंस के मामले में आप थोड़ा सा ऑब्जर्व करिए कि आपके आसपास के लोग अपने फाइनेंसेस को किस ढंग से ऑपरेट कर रहे हैं, मैनेज कर रहे हैं। अगर इस मामले में आपके आसपास के लोगों के थ्रू या लोगों से आपको कोई समझ या नॉलेज नहीं मिल पा रही है तो इस बारे में आप किसी ऐसे पर्सन से बात करें जो या तो आपके जीवन साथी हों, प्रेमी या प्रेमिका बिल्कुल नहीं चलेंगे, अनमैरिड कपल में लवर्स नहीं चलेंगे, ये मैं क्लियर कर रहा हूँ। आपके जीवन साथी पति हो या पत्नी हो उससे बात करें, या फिर परिवार में एक ऐसी महिला सदस्य जिसकी उम्र आपसे काफ़ी ज़्यादा है, वो आपकी मम्मी हो सकती हैं, बड़ी बहन हो सकती हैं, आपकी दादी हो सकती हैं। फाइनेंशियल मामलों को कैसे मैनेज करना है इसको उनसे समझने की कोशिश करें। ज़रूरी नहीं आप जाएं और बताएं कि मेरे पास एक लाख रुपया है, बताइए इसको मैं कैसे इस्तेमाल करूं। नहीं, उनसे सिर्फ ये समझना है कि आ, आपके हिसाब से एक सही पर्सन को अपने पैसों को कैसे मैनेज करना चाहिए। उनकी ओपिनियन लीजिए, ज़रूरी नहीं कि आप उनकी ओपिनियन को अक्षरशः मान जाएं। ये कहता है कि आपको बस उनका आइडियोलॉजी चाहिए, वो आइडियोलॉजी जो उनसे आए या दूसरे जो बताया गया लोग उनसे, आपको आसपास के लोगों से आ जाए, उस पर आपका जो ऑब्जर्वेशन होगा वो आपको एक ऐसे मोमेंट्स दे देगा, एक ऐसा एक तरह से समझे तो एक सारे आइडियाज़ का निचोड़ आपका जो आइडिया होगा वो ऐसा आइडिया होगा जो बहुत फ्रूटफुल होने वाला है। ये हो गई एक बात जो आपके पैसे आपके पास हैं उसके लिए। अब अगली चीज़, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन और स्टेटस में इस महीने इम्प्रूवमेंट आने की पॉसिबिलिटी है, वन नंबर पहला। सेकंड, तेज़ी से पैसे खर्च होने की संभावना भी दिखती है। और तीसरा, अनायास पैसे खर्च हों, जिसे हम लग्जरियस खर्च कहेंगे, यानी लग्जरी में खर्च करना, दिखावे में खर्च करना, शोबाजी में खर्च कर देना, तो इन चीज़ों की पॉसिबिलिटी है इस महीने। आपके ऑक्यूपेशन या प्रोफेशन से जुड़े मामलों में कार्ड अपीयर हुआ है फ्लूइड्स। ये कहता है कि इस महीने आपके व्यापार में या आपके प्रोफेशन जॉब में काफ़ी कुछ इम्प्रूवमेंट देखने को आपको मिल सकती है। आप उम्मीद कर सकते हैं इस महीने अपने प्रमोशन को या अपने आ, अपने आप को एक लेवल ऊपर ले जाने की स्थिति को। एक लेवल ऊपर की स्थिति ज़रूरी नहीं वो प्रमोशन ही हो, आपकी वैल्यू आपकी कंपनी में बढ़ जाए, आपके बिजनेस में आपकी वैल्यू बढ़ जाए, आपकी मार्केट वैल्यू आपके बिजनेस में इम्प्रूव हो जाए, इन चीज़ों की पॉसिबिलिटी इस महीने दिख रही है। व्यापारिक मामलों में बढ़िया निर्णय लिए जा सकते हैं। आपको बस अपने आप को नकारात्मकता से थोड़ा बचा करके रखना है और अपने पास्ट से अपने आप को थोड़ा डिसकंटिन्यू करना है ताकि आप प्रेजेंट को ऑब्जर्व कर सकें और फ्यूचर के लिए डिसीजन सही ले सकें। कई बार हम बीती हुई घटनाओं में इतना उलझ जाते हैं कि वर्तमान को सही तरीके से आंक नहीं पाते, और जब हम वर्तमान को सही तरीके से ऑब्जर्व नहीं करते और निर्णय लेते हैं तो चीज़ें ख़राब होती हैं। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ईश्वर की शक्तियाँ इस महीने आपको यानी मार्च के महीने में मदद करने वाली हैं। आपके प्रोफेशनल कार्यों में, आपके प्रोफेशनल मामलों में आप काफ़ी फ्रूटफुल पोजीशन पा सकते हैं। बस अपने मन को आपको पॉजिटिवली बनाए रखना है। एजुकेशन रिलेटेड मैटर्स में कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है स्प्रिंग। ये कहता है कि आप अपनी पढ़ाई को लेकर के चीज़ों को थोड़ा हल्के फुल्के ढंग से ऑपरेट करिए। अगर आप अपने आप को, अपने मन को हैवी कर लेंगे तो आपका अपना जो एजुकेशन है या आपकी जो स्टडी है वो आपके लिए बोझ बन जाएगी और वो बोझ आपको बहुत परेशान कर देगा। इसलिए थोड़ा सा लाइट कर दें। इसे लाइट करने का तरीका क्या है, आपका जो सिलेबस है या जो भी आप पढ़ते हैं उसे बस ईजीली पढ़ते चले जाएं। जैसे कई बार सजेस्ट किया जाता है कि जो सब्जेक्ट आपको सबसे टफ लगता है आप उस सब्जेक्ट को नॉवेल की तरह से पढ़ें। अगर आपको इंग्लिश अच्छी नहीं लगती या आपको हिस्ट्री नहीं अच्छी लगती तो उसे नॉवेल की तरह पढ़ें। उस नॉवेल की तरह पढ़ने का मतलब होता है इंटरेस्ट लेकर पढ़ते चले जाइए।
कहानी की तरह पढ़ डालिए, फिर वो चीज़ें आपको याद हो जाती हैं, उसमें आपको आनंद भी आ जाएगा। मैथमेटिक्स नहीं पसंद है कोई बात नहीं, आप उसमें जो है बस एक नॉवेल की तरह से उसको यूज़ करते चले जाइए, ऑब्जर्व करते चले जाइए। साईफाई मूवीज़ देखते हैं ना हॉलीवुड्स की, तो या जैसे होता है ना विज्ञान से संबंधित फिल्में, अभी आई थी रजनीकांत जी की रोबोट आई थी, ऐसे करके कई मूवीज़ आती रहती हैं। उसको जब हम देखते हैं तो बड़ा इंटरेस्ट लेते हैं, हमें साइंस की पता नहीं है लेकिन हम इंटरेस्टेड होते हैं। तो ऐसे साइंस को, मैथ को, जो भी सब्जेक्ट आपका उसको पढ़िए। ये कहता है प्रेशर मत बनाइए सिर पर। अगर सिर पर प्रेशर नहीं बना तो चीज़ें पॉजिटिव होती चली जाएंगी, और सिर पर अगर प्रेशर बना तो वो चीज़ें जो पॉजिटिव हैं वो भी निगेटिव होंगी। इस महीने इस बात का भी ध्यान रखना है अपने एजुकेशनल मैटर्स में कि आप आवश्यकता से अधिक दिखावा बिल्कुल भी ना करें। मुझे सब आता है वाली मेंटेलिटी से बाहर निकलें और अपने आप को कम से कम खुद को धोखा ना दें कि मुझे कितना आता है और कितना नहीं। जितनी जगहों पे लैक है उस लैक को पूरा करने की, फिलअप करने की कोशिश करें। अगर कहीं से भी आपको अपने एजुकेशनल मैटर्स में ये लगता है कि आप कोई जुगाड़ करके अपने आप को एजुकेशनल मैटर्स में सक्सेसफुल कर लेंगे तो ये आपकी बहुत बड़ी गलतफहमी है जो आने वाले समय में दूर हो जाएगी। इस बात का ध्यान रखिएगा। अब आपकी हेल्थ से रिलेटेड मैटर्स में कार्ड अपीयर हुआ है इवेपोरेशन। इवेपोरेशन का कार्ड कहता है स्वास्थ्य संबंधी मामलों में आपको बस अपने आप को रूटीन पर बनाए रखना है। रूटीन, इवेपोरेशन एक रूटीन होता है हमारे प्रकृति का। सूर्य चमकता है, पानी गर्म हो जाता है, भाप बन के हवा में उड़ता है, हवा में जाकर के बादल बनता है, बारिश में बरस जाता है, वो पानी फिर धरती पर आता है, फिर वो पानी उड़ जाता है, फिर बादल बनता है, फिर धरती पर आता है। ये रूटीन है। लाखों करोड़ों साल से ये रूटीन पृथ्वी पर चल रहा है। हम और आप जिस पानी को पीते हैं, जो पानी हमारे घरों में आता है, वो पानी इस पृथ्वी के जन्म से है, बहुत पुराना है। वो पानी कोई नया पानी नहीं है, लेकिन बस उसमें नयापन क्या है, नवीनता क्या है, वो भाप बन के उड़ जाता है और फिर बरस जाता है। ये नवीनता है। तो उसमें जो भी नकारात्मकता है वो ख़त्म हो जाती है, वो पूरा न्यूली हो जाता है, क्योंकि वो वाष्पीकृत हो गया, इवेपोरेट हो गया। तो ये इवेपोरेशन का कार्ड कहता है कि आप बस अपनी हेल्थ रिलेटेड मैटर्स में अपने रूटीन को फॉलो करें। अगर किसी तरह का कोई प्रेस्क्रिप्शन है तो उसको फॉलो करें, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझें अपनी हेल्थ से रिलेटेड मैटर्स में, और आपको हेल्थ रिलेटेड इश्यूज नहीं होने वाले, आपको किसी प्रकार की समस्या नहीं होने वाली। लेकिन अगर आपने अपने रूटीन को तोड़ा, डिसिप्लिन से हटे, तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। अगर आप अभी डिसिप्लिन से हटे हुए हैं और वापस डिसिप्लिन में आ जाते हैं, रूटीन को ठीक कर लेते हैं, तो आपकी हेल्थ रिलेटेड इश्यूज ख़त्म हो जाएंगे। पाइल नंबर टू, ये थी आपकी आज की रीडिंग। आज की रीडिंग आपको कैसी लगी, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय।
Hello pile number three, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। आपने पिचकारी को चुना था, मेरे बगल में पिचकारी लगा दी गई है। चलिए शुरू करते हैं आज की रीडिंग और देखते हैं कि आपके लिए मार्च का महीना कैसा रहने वाला है, इस पर टैरो की क्या गाइडेंस आती है। ठीक है, थोड़ी सी शफलिंग की और ज़रूरत इन कार्ड्स को। पहला कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है the tower. Second position पर आपके लिए है king of cups. Card number three है six of swords. Fourth position पर आपके लिए है क्वीन ऑफ कप्स और लास्ट कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है टू ऑफ पेंटिकल्स। सिचुएशन थोड़ा बुरे से शुरू होकर अच्छे की ओर जाती हुई, ये बहुत बढ़िया आया है। आपके जीवन में उथल पुथल काफ़ी सारी मच चुकी है, पास्ट में भी आपको याद होगा। आपने काफ़ी कुछ मैनेज करने की कोशिश करी है, काफ़ी कुछ मैनेज किया है, लेकिन हर बार आपके मैनेजमेंट के बावजूद, आपके कंट्रोल करने के बावजूद चीज़ें आपकी पकड़ से निकली, बाहर हुई और आप प्रॉब्लम्स में आए। जैसा हर बार किया है बिल्कुल वैसा ही इस बार करना है। उन प्रॉब्लम्स के साथ साथ चलते जाना है, रुकना नहीं है। प्रॉब्लम्स अपनी जगह, आपकी चाल अपनी जगह। जीवन में आगे बढ़ते रहिए, प्रॉब्लम भी बढ़ती रहेगी, आप भी बढ़ते रहिए। अगर आप ऐसा करते हैं, जैसा आपने पिछली भी कई बार किया है, जैसे प्रेजेंट में देखिए काफ़ी सारी चीज़ें मैनेज्ड हो गई हैं, पास्ट को देखें तो काफ़ी डिसबैलेंस दिखता है। तो ये प्रेजेंट में जो चीज़ें मैनेज हुई हैं, आप एक तरह से इसको अपनी जीत या उपलब्धि मान सकते हैं। लेकिन अगर हम थोड़ा पास्ट की भी बात करें तो कई जगहों पे आपकी भी गलतियां रहीं, जल्दबाजी भी रही, कई जगह पर ज़्यादा ही आराम पसंदगी हो गई। तो एक बैलेंस वे अपनाने की ज़रूरत है और अगर वो बैलेंस अपनाते हैं तो ये महीना मार्च का आपके लिए फ्रूटफुल रहेगा। एक ऐसी सिचुएशन आपके सामने ले आएगा जो आपके जीवन को एक नई दिशा में ले जाना शुरू करेगी। एक तो वर्तमान चल रही है और एक नई दिशा भी चलनी शुरू होगी। इस महीने की शुरुआत में पहले सप्ताह में ही आपको ध्यान रखना है, पहले हफ्ते में, कि आप कोई भी ऐसा निर्णय ना लें जो घबराहट या जल्दबाजी से संबंधित हो। अगर जल्दबाजी और घबराहट का मामला आता है किसी भी वजह से, तो उसे एक वीक के लिए पोस्टपोन कर दीजिए कि हम अगले हफ्ते देखेंगे, नुकसान हो जाए वो होने दीजिए, कोई बात नहीं, क्योंकि वो जल्दबाजी ज़्यादा नुकसान करा देगी। एक हफ्ते के बाद आप देखेंगे कि सिचुएशंस को मैनेज करने में, ऑपरेट करने में आपको कुछ असुविधा हो रही है, होने दीजिए। आपने पहले भी इस तरह की स्थिति का सामना किया है, अभी फिर कर लेंगे। उस असुविधाजनक स्थिति के बावजूद अपने काम पर बने रहिए, अपने टारगेट को अचीव करने की कोशिश करते रहिए, चीज़ें पॉजिटिव चलती रहेंगी और आप अपने टारगेट को लेकर आगे बढ़ते रहेंगे और अचीवमेंट की पोजीशन तक भी पहुंचेंगे। ये महीने इस बात का ध्यान रखना है कि आप अपने आप को ना तो ज़्यादा कैजुअल मोड में लेकर जाएं कि चलो ठीक है सब भगवान कर देंगे। नहीं, भगवान ने तो चीज़ें बना दी ना, हाथ पैर हमको इसीलिए तो दिए कि हम करें।
अगर उन्हें सब करना होता तो फिर हमको काहे बनाते, या हमारे हाथ पैर काहे होते, फिर हम ऐसे ही लुंज पुंज पड़े होते, वही करते। तो that means करना आपको है, कैजुअलनेस से काम चलेगा नहीं। और अगर किसी वजह से सिचुएशनली आप पिछले आ, छः महीने से ज़्यादा में कंफर्ट जोन फील कर रहे हैं तो अब उस कंफर्ट जोन से बाहर निकल के आ जाने का समय हो चुका, क्योंकि उस कंफर्ट जोन से निकलने के बाद ही आप अपने जीवन को एक नई दिशा में गति दे पाएंगे, अन्यथा गति दे नहीं पाएंगे। और वो नई दिशा आपको सफलता के स्रोत की ओर, सफलता की मंजिल की ओर ले जाने लगेगी और ये आपके लिए बहुत ही प्रसन्नता और उल्लास के क्षण होंगे। तो ये था एक ग्लांस में आपका मार्च का महीना कैसा रहेगा। अब आज की ओरेकल डेक लेते हैं और देखते हैं कि आपके लिए लाइफ के अलग अलग एस्पेक्ट पर आज की ओरेकल डेक क्या इन्फॉर्मेशन देती है। आज की ओरेकल डेक बिल्कुल नई है, ये है वाटर अल्केमी। तो आज मैं इससे देखने वाला हूँ कि आपके जीवन के विभिन्न क्षेत्रों पर इस ओरेकल डेक का क्या इन्फॉर्मेशन है, ये आपके लिए क्या बताती है। लव रिलेशनशिप के लिए कार्ड मेरे पास अपीयर हुआ है रेन। सबसे पहली चीज़ जो ये एक इन्फॉर्मेशन देती है कि अगर आप एक मैरिड कपल हैं और बेबी के लिए ट्राई करना चाहते हैं कि बेबी कंसीव हो जाए, तो फिर बिल्कुल मार्च का महीना इसमें आपको सपोर्ट करेगा। इस मार्च के महीने में पत्नियों के या पत्नी के प्रेग्नेंट होने की पॉसिबल चांसेस बहुत अच्छे बने हैं। दूसरे, उन महिलाओं के लिए जिनके पीरियड्स में थोड़ी अनियमितता थी, इस मार्च के महीने में चीज़ें पॉजिटिव हो जाएंगी। मैं निकाल रहा हूँ प्यार के बारे में, बताइए मुझे कुछ और रहा है। <laughs> होता है, वो अपने मर्जी से बताना शुरू करते हैं। ठीक है ठीक है। तो पीरियड्स को लेकर अगर कोई समस्या थी तो उसमें भी थोड़ी सी नियमितता या पॉजिटिविटी आ जाएगी। अब प्यार की बात, ये मार्च का महीना आपके प्रेम संबंधों के लिए बहुत पॉजिटिव रहने वाला है। प्यार के इंद्रधनुष बनेंगे और आप एक प्रेमी पंछी की तरह एक दूसरे के साथ गुंथे रहेंगे। गुंथे रहेंगे मतलब एक दूसरे, मतलब कपल रिलेशनशिप बहुत अच्छा रहेगा इस महीने। ये महीना आपके बीच में एक ऐसी बॉन्डिंग को क्रिएट कर देगा जो आने वाले कई सालों तक आपके लिए बहुत एम्पावरमेंट का काम करेगी। हालांकि इस बात का आपको ध्यान रखना है कि अपने प्रेम संबंधों से रिलेटेड कुछ छोटे मोटे मैटर्स जो पास्ट में छूट गए उनको वापस ना लाएं। जैसे कहते हैं ना, पास्ट की चीज़ों को कुरेदिए मत। एक होता है खोदना, फावड़ा लेके खोदा और सब निकाल लाए कब्र से बाहर। एक होता है कुरेदना कि छोटी सी डंडी ले ली और उससे कुरेद रहे हैं छोटी छोटी चीज़, अच्छा ये क्या है, अच्छा ये क्या है, अच्छा ये क्या, तो वो डिस्टर्ब करेगी। तो कुरेदने का काम नहीं करना, इसको ध्यान रखिए।
आपके जीवन में ये मार्च का महीना प्यार के फूल खिलाने आ रहा है। होली का फागुन का महीना है, एंजॉय करिए एक दूसरे के साथ को और एक दूसरे के साथ चीज़ों को पॉजिटिवली चलाइए। अगर आप अनमैरिड कपल हैं तो इस महीने या इस महीने की समाप्ति तक आपके रिलेशन के एक स्टेप ऊपर जाने की पूरी पॉसिबिलिटी है। अगर आपके रिलेशन में किसी प्रकार की डिस्टर्बेंस चल रही थी तो इसी महीने में उस डिस्टर्बेंस के भी क्लोजर होने की संभावना दिख रही है। लेकिन अगर आपके रिलेशन में एक ऐसी सिचुएशन आ गई है जहां पर अलगाव की बात है, मुझे ऐसा लग रहा है जब मैंने कहा कि बात प्यार की थी और ये मुझे क्या क्या बता रहा है, तो अब ये मुझे सब कुछ बता रहा है कि अच्छा चल तू सब कुछ जान ले भाई। तो अगर एक ऐसे रिलेशनशिप में आप इन्वॉल्व हैं जिसमें आप सेपरेशन झेल रहे हैं, डिवोर्स हो गया हुआ मामला रिलेशनशिप नहीं होता, ख़त्म हो गया, फिर अब उसमें कुछ मतलब नहीं बचा, ठीक है। अगर आप एक सेपरेशन झेल रहे हैं और इस महीने आप अपनी साइड से चीज़ों को थोड़ा न्यूट्रल डाउन करने की कोशिश करते हैं तो इसका रिफ्लेक्शन सामने होगा और उधर से भी चीज़ें न्यूट्रल डाउन होंगी। अब बात करते हैं फैमिली मैटर्स की। कार्ड मेरे पास अपीयर हुआ है डाइविंग। ये कहता है कि परिवार आपके लिए एक नैतिक जिम्मेदारी की तरह है और आप परिवार के लिए नैतिक जिम्मेदारी हैं। आप दोनों मिलकर ही परिवार बनते हैं, आप अलग अकेले परिवार नहीं हैं और आपके बिना भी परिवार नहीं है। तो आपकी अपनी और परिवार की अपनी कुछ वजहें हैं जो आप दोनों को मिला करके एक फैमिली बना देती हैं। ये आपको बस समझना समझना है। इस महीने परिवार के लिए परिवार की ओर से आपको पूरा सहयोग रहेगा। आप फैमिली के लिए जो करना चाहते हैं उसमें आप कर सकते हैं। आपको सफलता भी मिलेगी पारिवारिक मामलों में, पारिवारिक मामलों को सुलझाने में भी और बढ़ाने में भी। बढ़ाना मतलब ग्रो करना, वो झगड़ा बढ़ाने का काम नहीं। <clears throat> इस महीने आप अपने परिवार के सदस्यों का कोई हिडन सपोर्ट चाहते हैं कि मुझे उनका सहयोग तो मिले बट दुनिया को ना दिखे, इसकी भी पॉसिबिलिटी इस महीने बन रही है। और इस महीने आप अपने परिवार को लेकर के एक ऐसी सिचुएशन में आएंगे जहां आपको ये महीना क्लोज होते होते समझ में आ जाएगा कि आपके जीवन में आपकी फैमिली ही सबसे इम्पोर्टेंस रखती है और किसी चीज़ की जीवन में उतनी महत्ता नहीं है जितनी परिवार की है। तो इसलिए इस चीज़ को समझें। ये महीना फैमिली मैटर्स में बहुत पॉजिटिव है और आपके लिए काफ़ी पॉजिटिव इन्फॉर्मेशन भी है कि आप परिवार के साथ अच्छे संबंध, अच्छे समय, अच्छे संबंध बनाएंगे, बिताएंगे। फाइनेंशियल मामलों के लिए कार्ड अपीयर हुआ है वेव। वेव का कार्ड कहता है कि इस महीने ऐसे खर्चों पर नियंत्रण लगाना है जो न दिखावे के हैं ना तो गैर ज़रूरी हैं। जो ज़रूरी खर्चे हैं उस पर ध्यान देना है, क्योंकि वे ज़रूरी खर्चे कब गैर ज़रूरी हो जाएं और कब वे दिखावे के हो जाएं, इसमें समय नहीं लगेगा। दूसरी चीज़, दूसरों को देख करके, इसको उसको किसको देख करके अपने पारिवारिक मामलों में या अपने पर्सनल लाइफ में अपने पैसों के मैनेजमेंट को ठीक या ख़राब दोनों नहीं करना है। फला पर्सन मैनेजमेंट कैसे कर रहा है, सेम हम कॉपी कर लें, मामला गड़बड़ है। फला मैने पर्सन मैनेजमेंट नहीं करता, जो होगा देखा जाएगा कि मेंटेलिटी, ये कॉपी कर लें, ये भी गड़बड़। आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू क्या है आपके पैसों को मैनेज करने का। जैसे आपके इन्वेस्टमेंट की बात करें, आप जल्दबाजी में या आप जल्दी रिटर्न चाहते हैं, जल्दबाजी में इन्वेस्ट कर देते हैं या जल्दी रिटर्न चाहते हैं, इन दोनों चीज़ों से कहता है बचने की ज़रूरत है, क्योंकि इन दोनों चीज़ों से जितना बचेंगे उतना आपके लिए ईजी हो जाएगा और एक लॉन्ग टर्म का जो इन्वेस्टमेंट है वो न सिर्फ स्थिरता दे देगा बल्कि एक ऐसी अश्योरिटी गारंटी भी देगा जिसकी आपको सख्त ज़रूरत है। इन चीज़ों के अलावा आपके रनिंग कंडीशन में इस महीने के फाइनेंशियल मैटर्स आपके नियंत्रण में रहेंगे, लेकिन अगर आप चाहोगे और आप जानबूझकर गलती करोगे तो सिचुएशंस आपके कंट्रोल से बाहर भी चली जाएंगी। ऑक्यूपेशन को लेकर, आपके प्रोफेशन को लेकर कार्ड अपीयर हुआ है रॉक पूल। रॉक पूल का कार्ड कहता है कि कभी कभी हम चीज़ों को इतना ज़्यादा ओवरहेल्मिंग समझ लेते हैं कि सिचुएशन हमारे कंट्रोल से बाहर चली जाती है। यहाँ पर यह कहता है कि आप अपने प्रोफेशनल मैटर्स में अपने लिए जो भी दायरा बनाते हैं उस दायरे से बाहर निकलने की कोशिश करें। ये कार्ड मुझे यहाँ पर इंफॉर्मेशन देता है कि आपने अपने लिए एक क्राइटेरिया रेंज बना रखी है और अपनी शक्तियों को, अपनी काबिलियत को उसी क्राइटेरिया तक सीमित कर दिया है। आपको उस क्राइटेरिया से निकलने की ज़रूरत है। अब आप कहेंगे हम दुविधाजनक स्थिति में फंसते हैं, ये करें कि वो करें, तो यहाँ आपके लिए जवाब आता है कि आप नैतिकता का पालन करें। वो नैतिकता जो आपके लिए आवश्यक है, वो नैतिकता जो सचमुच आपको कभी भी अपने अंतर्मन में अपने आप पर गिल्ट या अपराध की भावना फील होने नहीं देगी। बस उसी नैतिकता का पालन करने की आवश्यकता है। ये महीना आपको आपके प्रोफेशनल मामलों में एक नई ऊंचाई छूने का मौका दे देगा। सवाल ये नहीं है कि ये मौका देगा या नहीं देगा, सवाल ये है कि क्या आप नई ऊंचाई छूने को तैयार हैं। सवाल ये भी नहीं है कि आप मौके का फ़ायदा उठाएंगे या नहीं, वो तो बाद की बात है। आप नई ऊंचाई छूना चाहते हैं या नहीं, अगर छूना चाहते हैं तभी आप अपॉर्चुनिटी का बेनिफिट उठा पाएंगे। नई ऊंचाई छूना ही नहीं चाहते, अपॉर्चुनिटी सामने है, आप देख करके इग्नोर कर दोगे, बात हो गई ख़त्म। तो इस चीज़ का आपको ध्यान देना है इस महीने मार्च के। एजुकेशनल मैटर्स में कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है नेबुला।
नेबुला से नेबुला याद आ गई, मार्वल कॉमिक्स में, मार्वल मूवीज़ में नेबुला नाम की एक लड़की है। खैर, <clears throat> nebula का नाम जो है बहुत सारी मैथोलॉजी कहानियों में यूज़ किया गया है। तो ये यहाँ पर बताता है कि एजुकेशनल मैटर्स में आप सिर्फ अपने ऊपर विश्वास करना शुरू कर दीजिए, एक छोटा सा काम कर लीजिए, खुद पर बिलीव कर लीजिए। सेल्फ बिलीव आपका जितना ज़्यादा होगा, चीज़ों को मैनेज करना आपके लिए आसान होता चला जाएगा। कई बार ध्यान भटकने की वजह से, कई बार डिस्ट्रैक्शन की वजह से, कई बार दूसरों के इंटरफेरेंस की वजह से एजुकेशनल मैटर्स में डिस्टर्बेंस आती हैं, और कई बार आते हैं कि आपका मन नहीं लग रहा है या एक्सक्यूज़ कोई भी हो। तो ये कार्ड कहता है कि उन सारे एक्सक्यूज़ेस का जवाब आप में है, और वो बस इतना है कि आप एक चीज़ पर केंद्रित तो हो जाइए। अगर आप एक बुक को पढ़ रहे हैं और उस बुक के बाद आपको दूसरी बुक पढ़नी है, जैसे मान लीजिए आपने भाई प्लान बनाया कि मैं दो घंटे पढ़ूँ और दो घंटे में एक घंटा ये, एक घंटा ये, तो ये कहता है कि वो जो पहला घंटा है उस एक किताब को पढ़ने का, उस टाइम पे दूसरी के बारे में मत सोचो ना। और अगर वो सोच आती है तो उसको मैनेज कैसे करना है वो आपको समझा देता हूँ। उसे मैनेज ऐसे करते हैं कि अपने लिए टाइम निर्धारित कर लीजिए घड़ी से, और एक घंटा कितने बजे पूरा होगा, मैं कोई क्लॉकवाइज नहीं बता रहा हूँ ताकि कन्फ्यूजन ना हो। वो एक घंटा कितने बजे पूरा होगा अपने आप को बता लीजिए, अपने मोबाइल फ़ोन में अलार्म लगा लीजिए और बुक को पढ़ना शुरू करिए और अपने आप को बताइए कि जब तक अलार्म नहीं बज जाएगा यही पढ़ा जाएगा, बात हो गई ख़त्म। ठीक, ये समझ में आए या ना आए, मज़ा आए पढ़ने में या ना आए, बस यही पढ़ा जाएगा क्योंकि इस एक घंटे के लिए ये डिसाइड किया गया है, हो गई। अलार्म लगा लीजिए, पढ़ना शुरू कर दीजिए, बात हो गई ख़त्म। तो ये कार्ड कहता है इस तरह आपका फोकस भी बन जाएगा, दिमाग के डिस्टर्बेंस भी खत्म हो जाएगी, और आप जैसे ही केंद्रित होते हैं आपके भीतर की ट्रांसफॉर्मेशन शुरू हो जाएगी आपके एजुकेशनल या स्टडी फील्ड में, और आप समझ पाएंगे। ये करके देखिएगा एक ही दिन में, उसी दिन उसी समय आपको समझ में आ जाएगा। और मैं तो कहूँगा किसी ऐसी बुक को पढ़िए जो बहुत ज़्यादा बोरिंग आपको लगती है, किसी ऐसे सब्जेक्ट को चूज़ करिए जिसको बिल्कुल पढ़ने का मन नहीं करता, तभी तो समझ में आएगा ना। और ये कहता है कि उसी एक घंटे में वो ट्रांसफॉर्मेशन ऐसी होगी जो आपको लगेगा कि यार ये इतना आसान था, हमने पहले काहे नहीं कर लिया। <laughs> तो उसे करिए। एजुकेशनल मैटर्स में आपका सेल्फ बिलीव, सेल्फ कॉन्फिडेंस और सेल्फ फोकस, बस यही तीनों को मिला करके बना दीजिए चाबी, ताला खोलिए और खुल गया। हेल्थ रिलेटेड मैटर्स में कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है वाटरफॉल। वाटरफॉल का कार्ड है, ये कहता है कि इस मार्च के महीने में स्वास्थ्य संबंधी मामलों में किसी भी प्रकार की समस्या का समापन हो जाएगा। न सिर्फ समापन होगा बल्कि स्वास्थ्य में सुधार भी होगा। आपकी हेल्थ में वो ग्रोइंगनेस या वो ग्रोथ आपको बहुत प्रसन्न भी रखेगी।
लेकिन आपको एक छोटी सी चीज़ का ध्यान रखना होगा, वो ये कि बस अपने मन पर बोझ मत लाइए। कभी कभी हेल्थ में उतना प्रॉब्लम नहीं होता जितना हमारे मन पर बोझ हो जाता है। मन का बोझ आपके स्वास्थ्य को बुरी तरह बिगाड़ देगा, इस चीज़ को ध्यान रखिए। अच्छा, अब उन लोगों के लिए कहता है कि जिनको ज़्यादा हेल्थ का इशू इशू है नहीं, चीज़ें ठीक ठाक चल रही हैं, उनसे कहता है कि इस मार्च के महीने मस्ती से खाइए पीजिए, इंजॉय करिए, होली खेलिए जम के, ठीक है, सब बढ़िया है, सब चंगा सी। <clears throat> आगे ये कहता है कि आप अपने शरीर और अपने स्वास्थ्य से संबंधित मामलों में आगे अगर और इम्प्रूवमेंट चाहते हैं तो क्लीनिंगनेस का ध्यान रखिए, साफ साफ सफाई का ध्यान रखिए। साफ सफाई सिर्फ शरीर की नहीं, शरीर की, कपड़ों की, उस जगह की जहां आप रहते हैं, जिस बिस्तर पे सोते हैं, जिस कमरे में बैठते हैं, जिस चेयर पे बैठते हैं, उन चीज़ों को साफ सुथरा रखें। एक क्लीन एनवायरनमेंट अपने आसपास बनाएं। वो क्लीन एनवायरनमेंट आपको मेंटली बहुत स्ट्रांग कर देगा और आपकी हेल्थ रिलेटेड मैटर्स में आपको और इम्प्रूवमेंट देगा और आप अपने हेल्थ रिलेटेड मैटर्स में बिल्कुल सक्सेसफुल रहेंगे। जिन लोगों के हेल्थ में थोड़ी ज़्यादा समस्या थी, जहां पर बेड रेस्ट या हॉस्पिटलाइजेशन की सिचुएशन बनी थी, उनकी हेल्थ में भी इस महीने इम्प्रूवमेंट आने के पॉसिबल चांसेस बहुत अच्छे दिखा रहे हैं। तो पाइल नंबर थ्री ये था आपके लिए आज का रीडिंग कि मार्च का महीना कैसा रहेगा। आज की रीडिंग आपको कैसी लगी, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.